यूरोप में आर्ट ऑफ लिविंग के केंद्र यूक्रेन शरणार्थियों के लिए खोल दिए गए हैं। आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक परम पूज्य गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी के निर्देशानुसार इस समय पूरे यूरोप में यूक्रेन के शरणार्थियों के आर्ट ऑफ लिविंग काम कर रहे हैं। एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर संस्थान के झारखंड मीडिया प्रभारी अजय मुखर्जी ने यह जानकारी दी। संस्था के स्वयंसेवकों ने यूक्रेन के शरणार्थियों के बीच पहुँच रहे हैं। शरणार्थियों में भारतीय भी शामिल हैं। शरणार्थियों को आश्रय देने के लिए यूरोप आर्ट ऑफ लिविंग के सभी केंद्र खोल दिए गए हैं। यूरोप देशों की सीमाएँ पार करके जो शरणार्थी आ रहे हैं, संस्थान के स्वयं सेवकों ने उन्हें शरण दे रहे हैं। साथ ही आधारभूत सुविधाएँ भी प्रदान कर रहे हैं। सैकड़ों विद्यार्थी यूक्रेन से बचकर पोलैंड, हंगरी, रोमानिया, स्लोवाकिया और बुल्गारिया आ रहे हैं। संस्थान के शरणार्थी केंद्र Hungary, Poland, Romania, Slovakia, Bulgaria और पश्चिम यूरोपियन देशों जैसे जर्मनी में कार्यान्वित है। 4122 शरणार्थी, जिनमें भारतीय भी शामिल हैं, को यूरोप के विभिन्न केंद्रों में शरण दी गई है। इससे संबंधित हेल्पलाइन नंबर भी है। शरणार्थियों को 600 मेडिकल किट एवं 23,612 भोजन के पैकेट वितरित किए। वैश्विक मानवतावादी नेतृत्वकर्ता गुरुदेव श्री श्री रविशंकर ने कहा कि हर प्रकार से सहायता उपलब्ध कराई जा रही है और हमारे स्वयंसेवक पूरे यूरोप में यूक्रेन से बचकर आ रहे शरणार्थियों और भारतीय विद्यार्थियों की मदद कर रहे हैं। शरणार्थियों को भोजन, पानी, शरण और आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराई जा रही है। हंगरी में आर्ट ऑफ लिविंग 150 से अधिक लोगों को शरण दी। पोलैंड के शरणार्थियों के लिए 650 से अधिक बेड्स की व्यवस्था की गई। कीव और खार्किव में मौजूद ऑफ आर्ट ऑफ लिविंग के शिक्षकों और स्वयंसेवकों ने 1200 लोगों को सुरक्षित निकाला, उन्हें बाहर निकालने और सीमा पार करने में मदद की। अभी यूक्रेन में आर्ट ऑफ लिविंग के 23 शिक्षक एवं 32 स्वयंसेवक कार्यरत हैं। साथ ही साथ पूरे यूरोप में आर्ट ऑफ लिविंग के 40 शिक्षक ऑनलाइन अभ्यास करा रहे हैं। शरणार्थियों और मानसिक आघात से पीड़ित लोगों की मदद कर रहे हैं। यूक्रेन के Sloviansk, Kramatorsk, Poltava, Odesa, Kyiv, Bila Tserkva, Uzhhorod, Lviv, Enerhodar शहरों में हमारे स्वयंसेवक कार्यरत हैं। पोलैंड की सीमा पर हमारे स्वयंसेवक आने वाले शरणार्थियों की मदद कर रहे हैं। इनमें कुछ परिवार ऐसे भी हैं जिनमें दो महीने के छोटे बच्चे हैं। हमारी टीम के द्वारा उन्हें सभी आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराई जा रही है।
पोलैंड में अब तक हमने 420 शरणार्थियों की मदद की है और राहत कार्य अभी भी जारी है। यूक्रेन को मेडिकल आपूर्ति प्रदान की जा रही है। टरस्का केंद्र में शरणार्थियों के लिए गद्दों और कंबलों की व्यवस्था की गई है। पोलैंड में लगभग 50 स्वयंसेवक कार्यरत हैं। यहाँ 24 घंटे ही हॉटलाइन जारी है। शरणार्थियों के लिए लगभग 40 घर तैयार किए गए हैं।
Hi, this is Achit Rai from Kharkiv, and we arrived in Art of Living yesterday. Indian Embassy evacuated us, but Art of Living accommodated us and gave us the food which we really needed. So I really thank Indian Embassy and Art of Living, and it was a wonderful experience being evacuated with such a lovely environment and Art of Living. Thanks a lot.